नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शबी को बिता दे कि आने वाली 48 घंडों का शमय दोस्वों बहुत ती महत्पूर शमय है यश में बहुत तीर शुबीयों का निर्मान हो रहा है बहुत ये अच्छे योगों का निर्मान हो रहा है जिनके कारण दोस्तों आप शिबी के जिनकाल में बहुत शारे भागिशाली इस्तिती बनेंगे जहां पर आपको लाब की शम्होने दिखेंगे उनके शाथ आप लाब को भी यश में अर्जित कर पाएंगे जया दोस्तों हलाकि हम आप शिबी को बता दे कि अच्छ में एक दो एक से छेतर होंगे जहां पर असुब गरा भी होंगे असुब छेतर में आपको अशुब लोग भी मिलने वाले हैं जिनमें आपको शमलना जिनमें आपको बचना बहद ही आउशाक है अगर आप इन से चुक गए तो दोस्तों लापशे तो आप उन्चित रहेंगे इस शाथी बहुती बुरी घटना आप शिबी के जुनकाल में भी घट सकती है इसलिए दोस्तों आप शिबी को बता दे कि आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिश मत कीजिएगा जो भी आज के इस वीडियो को अंततक ध्याश दिखेगा और दोस्तों जो भी इन बातों को शमझ लेगा उनके जुनकाल में अगले 48 घंटों का शमे सबसे दाभागी शाली शमे शाबित होगा और जो लाब जो काव्याबी आपको अगले 40 घंटों मिलने वाली है इन्हें आप अगले शाथ जन्मों तक भूल नहीं पाएंगी जिया दोस्तों बेहदी लाबकारी स्तिती आप शिबी को यश में प्राप्त होने वाली है पर दोस्तों हम आप शिबी को बता दे अजके इस महत्पुन वीडियो को बनाने में हमारा जितना महत्पुन शमय गया है दोस्तों उनमेशी थोड़ा शमय आप निकाल कर अगर इस वीडियो को देख लेंगे तो दोस्तों हमारा जो महनत है यह शफल हो जाएगा हम यह शमय लेंगे और हमारे कर्मों का भी खड़ा बरेगा तो दोस्तों बिलकुल ही दियानशी शुनियेगा दोस्तों आप शिबी को बिता दें कि जो शमय चल रहा है यह शमय एक शाथ आपको दो बड़ी चुमतकार देखने को मिलेगा जी हां दोसों याश्म में आपका भाग बिल्कुल ही परवल इस्तिती में होने वाले हैं जी हां दोसों और याश्म में आपको जो भी बड़ी कुछ कवर मिलेंगी दोसों वे आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा लेकिन दूसरों साथ हम आप श्यवी को बता दे कि येश में दो-दो शमयश्याँ भी आपकी जुनकाल में आने वाली है एक प्रकाष के हैं दोस्तौं आपकी जुनकाल में कुछ भैंकर्षा घटना भी होने वाले हैं जी दोस्तौं इसलिए दोस्वे आज के इस वीडियो को आप दिल्कुली ध्याश दिखेगा जे दोस्वे एक शाथ तो दो मुशिवत का आपको शामना भी करना पड़ेगा और दोस्वे उश्य में आपको शमिश्याय हो शकती है लेकिन दोस्वे यश्य में अगर आप गलत निरले लेंगे तो दोस्वे आगे चल कर शमिश्याय का शामना आपको करना पड़े जाएगा जे दोस्वे इसलिए यश्य में आप शही निरले के चलेंगे कौन शाथ आपको कारी करना है कौन से कार नहीं करना है ताकि आप दो उस्थे जलमत बाहर आजाएं और जो भी शर्माइज आपकी जनकाल में है दोस्तों उनका आप शामना करके उन से बाहर आजाएं जो दोस्तों इसलिए आपको गड़ी है कौन सा कारे करना है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इशारी बात बताने वाले हैं इसलिए दोस्तों इन शबी बातों को आप बिल्कोली ध्यान से सुनेगा जे दोस्तों हम आप शबी को बतायागा कि यह शमय जो भी शमय शबी आपके जुनकाल में आने वाले हैं पर दोस्तों आप कौन से चेतर में आपको अधिक तरकी यश्मी मिलने वाला है। कौन से चेतर में आपको कौन से चमतकार देखने को मिलेंगे। शादी साथ दोस्तों उसके बारे में हम इस्तार्श इस वीडियो में बताने वाले हैं। दोस्तों आप शुबे को बता दें कि आप शुबे से बस यहीं विनेती है कि आज की इस वीडियो को आप विलकुल ही ध्याँशी दिखेगा अगर आप इशुवर को मानते हैं भगवान भुलिनात को मानते हैं तो दोस्तों कमेंड बॉक्ष में सच्चे मन्से हर हर महादेव जरुर लिखेगा शाधी दोस्तों चैनल पर अगर आप नये हैं तो दोस्तों चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लेजिए csak क्योंकि दोस्तों आपके रासी से जुडे लाख हों लोग इस चैनल पर जुड चुके हैं अगर आप अभी तक नहीं जुड़े है तो चैनल क आपको शब्स्क्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को प्रेश कर दें athletic समय शव्य जुड़ी शवी जनकारिया आपको मिलेंगी Youth massage यह दोस्वों तो आई दोस्वों बात कर से हैं दोस्वों आप शुभी को बता दे दोस्वों आपके लंबे शुमिशी आपके जुनकाल में शुमिश्या चले आ रही है मुश्वितें चले आ रही है दोस्वों मैं जानता हूं कि आपके जुनकाल में कई शालों शे यह मुश से जहांगेंगे तो दोस्वों आप उनमें देख पाएंगे कि पिजले शेमें आपकी जुनकाल में उतने तकलिफें नहीं थी इतने शुमेश्याई नहीं थी आप एक अच्छी जिवनकाल को जी रहे थी जिवनमें शबकुष ही चल रहा था आप अच्छी कमाई कर रहे थी पर परिवार में शबी लोग किशी तरह खुश थे जे दोस्वों और दोस्वों अभी एशा हो गया है कि दोस्वों आपकी जुनकाल में मानूख खुशियां रूट सी गई है एक नए ने शत्रू बनते जा रहे हैं आप जहांपी कार कर रहे हैं वहाँ पर आपको शमी के शाह साथ आपके हैं आतों कुछ ऐसी गलती होती है कुछ इसे अंजान से चुक हो जाती है जिनके कारण दोस्वों आपको शमश्याएं घेर लेती है और दोस्वों फिर आप उन्हीं शमश्याओं में फर्ष कर अपने शारी जो भी उप्योगी चीज है एक परकार स आपके युनकाल में इस परकार आ जाता है जिसे दोस्वों आपको लगता है कि हम बाहर नहीं चाह सकते ही जिहां दोस्वों हम आप शुभी को बता दें कि दोस्वों अब आपको अपने युनकाल में परिशान होने के आउश्यक्ता नहीं है कि दोस्वों समय के शार्द ग अभरोन के इस्तिती बदली है तो दोसों अब आपको हुआ गलती नहीं दोहानी है जो आपने पिछले श्यक्राम दोहाई है दोस् loosely आपन ने कौन सी गलती आ की है उसके बारे में बात करेंगे और आपको कौन सी गलती नहीं करने है उसके बारे में बात करेंगे शाद ही शाद दोस्तों अब आपको कौन सी बातों का ध्यान रखना है ताकि दोस्तों फिरे से आपके जुनकाल में कोई श्मश्याई ना आए और ना ही आपके जुनकाल में कोई श्मश्याई बताए जिन से आपको अपने कारिभार छोड़ना पड़े जिन से आप तंग हो जाते हैं जियां दोसों तो दोसों वीडियो को बहुत ही ध्यान और बिल्कुल ही मन लगाकर ध्याश दिखिएगा तो ऐगर दोसों बात करते ही दोसों आप शुपी को बता दें कि जितना आप मेहनत कर रहे हैं उतना फल आपको नहीं मिल पा रहा है कुछ लोग मिट्टी भी छुता तो शोना बनता है लेकिन आप शोना भी छुत देते हैं तो दोसों वा मिट्टी बन जाता है कहने का ताद पर यही है कि आप जो भी कार कर रहे हैं आपको शुबलता नहीं मिर रही है, जिससे आपको लगता है, कि भगवान आपसे ही बहुती नराज हो गया है, जिए दोसों, हर जगह, आपकी जुनकाल में हर वक्त, आप जो भी कारे कर रहे हैं, उनमे आपको मुश्यवत का शामना करना पढ़ रहे हैं, उनमे आपको कर पाते हैं तो दूसरा शमश्य आपके शामने खड़ा हो जाता है आप बहुती मुश्किल से धन संचे नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों पेशे आपके पास तिपते नहीं है पेशे इधर से आते हैं तो दोस्तों पेशा उदर चला जाता है और बहुती मुश्किल से मेहना से थ आपके खर्च हो जाती हैं जो कि आपके लिए जरुत नहीं थी उन्हें भी आपका प्रेशा चला जाता है लेकिन दोस्तों आज के बाद इन शमेश्याओं को आप शमाप्त कर पाएंगे और यह शमेश्याओं आपकी जुनकाल में आप शमाप्त होने भी वाले हैं और आप इ बड़े-बड़े अर्चने आ रही है एक शी बढ़कर एक मुश्यूवत आपको देखने को मिल रही है दोस्तों अब जो भी कोई नई कारबार की शुरुवात करना चाहते हैं आपको लगता है कि कल पर्शूंग चे शुरुवात करेंगे तो दोस्तों जिसे ही शुरुवा कारता मिल जाती है जय दोसों इश्य के आपको क्या करना है इनमें निराश नहीं होना है प्र हम आप शिवी को बताते हैं कि आपके जुनकाल में कुछ लोग एशे होते हैं जो आपको उंगली पक्रगर कर चलना कभी-कभी शिखाते हैं और वही लोग आपको आत्म सम्मान को ठेज भी पहुंचा रहे हैं जी हैं दोसों इस बात का आप ध्यान रखें आप भूल जाते है हैं कि यह लोग हमारी अपने हैं लगे दोसों इन बातों को आप याद रखें जो भी आपकी जुनकाल में इशा व्यक्ति है जो मुझ पर आपके अच्छे बोलते हैं लेकिन पीट बीचे वह आपके लिए बहुत शारी गलत सणियंतर रजते हैं आपके ही कार्यों को भंग होती है आप बहुत ज़्यदा प्रिशान भी हो जाते ही दोस्तों शबशे पहले चली आ रही है आपकी उनकाल में इस वह समाप्त करना होगा याश्य में आपको रुजगार में भी बृद्धी होने की शबहोना दिख रही है तो गरों की स्थिति बदल रही है रुजगार क आपको शुटकारा मिल जाएगा जिया दोसों यहाशन में आपको फॉनकॉल से गजो लाए सिखना मिल सकती है जो मन परशन कर देए अगर विडेशी आ करमन से जुड़े हैं तो गरी इस्टी से यात्रा क्यूं होगा और कारे के लिए आप जाएंगेisip नहीं होगा। शाथिशा दोसों हम आप शिवी को बता दें कि यह यश्म में आपके कौई इशा इंशान होगा। जो आपको परिशान करने के लिए शनित रचेगा, जलनकी भाव नभ founders अपने मने में रखेगा। आपको कहेगा नहीं। क्यों दोस्तों हम आप शुबी को बता दें कि आपने अपने अपने जुनकाल में जो भी कुछ हासिल किये हैं, वो आपने दिन रात मेहनत करके आशिल किये हैं, आपको विराशत में कोई इशा धन प्राप नहीं हुआ है, जिनसे आपने जुनकाल को अच्छी तरीके पेठे भी हैं, आप शे जलन की भावना राते हैं, और दोस्तों आप शें ब cynी करेंगे कि जो भी कुछ लोग शेजऊकर और पीट पीच्छे आपके लिए कर रहे हैं दूसर ईपसदे आप मुछ पर अच्छे मत बोलीए दोस्युं बिल्कुली रिश्टा उन लोगों जो कर देजी है कि उधाता चीन है ग्यांदा करते हैं अधर था आपके लिए कषीं से शुम्हां जाएगा अगने अपना आम आ धेक हैं। और दोश्चामा पर नहीं कहते कोई बात नहीं है दोस्तों आप उन्हें दिल शे उन लोगों को मिटा कर अपने जुनकाल में आप विवेस्थ रहें जिया दोस्तों हम आप शुव को विदा दे कि यह इन बातों को ध्यार रखें कि पिछले शमय जो भी आपके शाथ गलत हुआ है उन्हें वो शभल होने वाले हैं शिकटीषर्णावारे आपको पनेवानी से बना करांना है जो भी बोलेंगे शो कर समझ है दिया रखे दोस्व इस यह हो ता क्या है इस फे गुर्व गरा जो यह मजबुत होता है शातिषाद शनीदे भी परिशन होते ही और दोस्व गृू शनीगर आपशी परिशन होते हैं तो जो भी आपके जुनकाल में गलत धारनाएं होती है जो भी विरुति दिशाएं के करको हो दोस्अं आप जितना कर सकते हैं जितना आपके मनशी कि डिल से आपके हिर्देश हो शकता है तो इतना उनको कर जिएगा दोस्व है ऑपकी चोटा शेयोग आपके जुनकाद में आपकी गरहों कि सित्वी को बश्युदार देगा इस बात के आप ध्यान रखें शार कारियों पर शावधनी रखने होगी, गलत शंगत पर आपको शावधनी रखने होगी, गलत लोगों के इशाद आपको नहीं जाना है, जिया दोसों यश्मी लोग आपको प्रिशान करना चाहेंगे, आपको नुक्षान करना चाहेंगे, शेड़ें तो वो लोग रचेंगे, क आपके कारियों को भी बदनाम करवा शक्ति हैं आपके इजद परत्चा को भी मिटा शक्ति हैं तो दोस्तों आप इनकी चलांकिश बचेगा कुछ इसे अपने ही लोग हैं जो दोस्त बनकर जो अपने बनकर आपके लिए शतुरुता कर रहे हैं आपके लिए मुशिपिते जो शुपलता है आपके जुनकाल में मिलने वाली है दोसों वो आपको बहुत ही अश्वानिश मिलेगा जिया दोसों यश्में आपके आर्थी सती बहुत यच्छी बनने वाली है पहले से आपके आर्थी सती यश्में शुधरने वाली है जिया दोसों आप शुभी को बताते की कारभार में आपको इश्पल्दा मिलेगी धन की शंभावना यश्मिप आपको बहुत ही ज़्यादा दिख रही है जिदो धन कमाने के कई शारे आपको रास्ति मिलेंगे कई जगहों से आपको अचानक इशाद धनलाब होगा जिनसे आपके जुनकाल में खुशिया है खु यह तो दोस्तों यह आप ध्यान रखिएगा कि यह इश्मिप आपके लिए उतना अच्छा नहीं है जितना आप सुच रही है तो दोस्तों सभी श्यमिक आपको बस उतिजार करना है ज्येंदोस्तों शादे शाद सरकारी पक्षे भी आपको कुछ धनलाब होने की शमाना द योग है तो दोस्तों जो पेशा आप सोचे थे कि वह पेशा चला गया वह पेशा वापर नहीं है अगर वह पेशा आपको परदन्ती मिल सकती है आपके कारियों की जो इस शहरना भी होगी बहुत आपका श्यमान करेंगे शाथी शाथ दोस्तों यश्मी आपके शमाज में आपका इज़र परिष्टा बढ़ने वाली है जी है दोस्तों समाज में आपका एक उसेज पहचान होगा कि दोस्तों यश्मी आपके जुनकाल में भगवान भोले नाथ प्रेशन लो हुए है एक प्रकाश्र के हैं तो भगवान बहुले नात आप पर महर्बान हुए है जो गर्भा के सती है इनमें शाप शाप दिखाई दे रहा है कि आपको अपने यूनकाल में जो भी आपके जुनियर के व्यक्ति है उनसे स्यूग मिलेगा और उनसे मिला स्यूग आपको बहुत भी मुचायों तक लेकर जाएगा जिया दोस्तों शाथ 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 दोस्तों हम आप शुभी को एक बात बताना चाहेंगे कि आपको दोस्तों जिसरे के हमने आपको पहले बताए हैं कि यश्मे आपकी अपने ही आपके लिए शत्रू बनने वाले हैं दोस्तों अपने लोगों क्टары आपका बाल भी भागा नहीं कर सकता है लेकिन फिर भी आपको थोड़ा शावधनी पत्ना होगा याश में आपको अपने जुनकाल में पतनी और बच्चे की खिलाप आपको भड़का शकता है और दूस्रों शात or याश में आपकी पत्नी और आपके बच्चे को भी आपके खिलाब भड़काया जा रहा है, ताके दोस्वों घर में किशित ना किशित रखा प्रिगन बदाया हो, कलेश हो, आप शी मदबेद हो, जिनसे घर टूर जाए, और दोस्वों आपकी तरक्की को वो इंशे रोख सके, जे दोस्वों इसे सडेंत आजाए, तो दोस्वों इसे लोगों से आपको बस शावधा रहना है, इसे लोगों से आपको दूरी बना कर रखना होगा, और दोस्वों यहां तक कुछ बातों का आपको विश्यश ध्यान भी देना होगा, जो शामने आपका हितकारी होने का दिखावा करते हैं, आपके के लिये अच्छी बनने का नाथा करते हैं और दोस् encourage और जाकर आपकी बुराई करें इसे लोगोंको आपको बश उन्षे दूर रहना है और उन्षे आपको शाधन रहना होगा जी हां दोसों दोस्तों एक और महत Benson बात हम आप शुबी को बता दें कि कोई इंशान अगर चुगली करने वाला इंशान है किसी और का बुराई आप के पास आकर कर रहे है तो दोस्तों इस बात का ध्यान तक है ये बात तो तय है कि आपके जाते ही आपका भी बुराइं किशी और की पाश करेगा दोस्वों यहां बहुत इब महतपुन बात है जो के दोस्वों सत्य बात है कड़वा है लेकिन दोस्वों यह शत्य है अगर कोई इंशान आपके पाश आकर किशी का जो है चुगली कर रहा है तो दोस्तों जाहिर शी बात है कि आपके जाते ही वो आपका भी चुगली किशी और के पाश करेगा दोसों वह तो एशा इंसान है जो शत्रक उनसे आपको बस रहना होगा पर दोसों अगली जो बाते हैं जिस पर आपको एक विशेश ध्यान देना होगा दोसों यश्मी आपके गाउं शमाज के जोवी लोग हैं आपको भड़काएंगे जियां दोसों दोसों एक दो बड़ी ही मैतपुन बाद है जिस पर आपको ध्यान देना होगा दोसों यश्मी गुप्त रुप से शत्रु तयार हो रहा है आपको नुक्षान करना चाहता है आपको किशी भी हद तक नुक्षान करने के लिए वो जा सकते हैं जिया दोसों, यहां तक की यर्ष में आपके घर में इतना कलेश डालेंगे, जिया दोसों, आपके घर में घर के कोई भी बच्चे भी आप शे लडाई जगरा करके बाहर जा शकता है, कोई भी घटना हो शकता है, यहां तक की आपके उपर ही बड़ी घटना करने का शंकेत है तो दोस्वों यश में आपको शुर्यास्त के बाद घर्षे कम ही निकलना बेहतर होगा जिया दोस्वों घर्षे आप जदा भाहर ने निकलें शाधिशा दोस्वों यश में अग्यात लोगों के शाध बैठना उठना आपको बंद करना है जे दोसों आपको किशी के भी पास अंजालों के पास नहीं जाना है किशी भी अग्यात इंसाम सिखे जो यह शाथ खाना पीना आपको नहीं करना है दोसों इस बात का दियान रखें किशी भी अग्यात के शाथ आपको कहीं पर भी नहीं जाना है एक और बात हम आप किशी को बता दें कि दोस्तों अगर आप घर्षे कहीं बाहर जा रहे हैं तो दोस्तों किशी को बता कर मस जाईए कि कहां जा रहे हैं क्या करने के लिए जा रहे हैं दोस्तों ये कारे अगर आप किशी को बताएंगे मोटाना है कि दूसरों नहीं डूरह कि उतिकते सली घुरोगों को पया नगी चाहिएक, काम में दिकते आने लगती हैं गर परिवार में जगड़े होने लगते हैं बहुत शारी गिरीकलेश होने लगती हैं जिनसे आपको दोस्तों बचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है जिसे आपको भागी और किशमत का शाथ मिले। दोस्तों या शमी आपको अपने जुनकाल में कभी भी किशी औरत का अपमान नहीं करना चाहिए, चाहिए वो औरत आपकी माँ हो, बेहन हो, या फिर घर में कोई बुढ़ा बुजुर्ब हो, पती हो, प्रेमिका हो, या फिर पतनी हो, प्रेमिका हो, या फिर दोस्तों शमाज आती रहती है किसी बीचेतर में आपको शफलता नहीं मिलती है रुजगार कारिबार में घाटा होती रहती है तो कभी भी किशी कन्या को अपमान आपको immune करना है कि वे ये उवह द्सों नहीं हो दोस्वर्य को नहीं मानना है किसी भी बच्चे के उपर आपको बेवज़ा की जो है परिशाने नहीं डालने है साथिशा दोस्तों आपको एक दो बातें को और विश्य ध्यान देना है कि शुरियास के बाद किशी को भी रुपिया पेश ओधार ना दे इसे जिवन में बढ़कर एक शुमश्य आती रहती है इसका मतलब होता है कि मा लक्ष्मी को आप घर्शी बिदा कर रहे है और पेशे की दिकत भी इन से आती रहती है आर्थिक समश्याय हो जाती है आर्थिक सतिक कमजूर होने लगता है दोस्तों अगर आपके रोजगार कारूवर में जो है किशी परकार की अर्चने आ रही है एक से बढ़कर एक मुश्यूवित आ रही है तो दोस्तों उसके लिए आपको किन्नर को हरी रंका वस्तर दान करना चाहिए चूड़ी दान करना चाहिए कुछ रूपिय पेशों को आप दान करशकते हैं इनसे दोस्तों आपके जुनकाल में जो है परिशानिया नहीं आएगी और रोजगार में जो दिक्कत आ रही है दोस्तों वो शिमापत हो जाएगी रोजगार आपको फिरिश्य मिल जाएगा दोस्तों इस बात कर धन रहे है उनके लिए आपको शिवलिंग के ऊपर कचे दुद में जो है जल मिलाकर शिवलिंग के ऊपर आपको उर्पित करना है दोस्तों जिवनकाल की शिमापत हो जाएगी महादेव आपके कश्ट को हर लेंगे जे दोस्तों और जिवन में आपको शुकुन मिलेगा दोस्तों अगर आपको बिवाह में दिक्कते आ रहे हैं रिष्टे में दिक्कते आ रहे हैं रिष्टे नहीं आ रहे हैं तो दोस्तों अच्छे रिष्टे नहीं आ रहे हैं और कभी-कभी रिष्टे अच्छे आते हैं तो तो यह रिस्ते तई नहीं हो पाते हैं रिस्ते टूक जाते हैं तो दोस्तों इनके लिए आपको क्या करना है आपको महादेव और पारवति का एक शाथ मुर्ति की पूजा आपको करना है जो भी फोटो है घर में है या फिर मंदिर भी आप जा सकते हैं महादेव और पारवति एक शाथ के चोवे चित्र है उनको आपको पूजा करना है जिह दोसों आपको जल्दी ही अच्छे जिवनशाथी आपको मिल जाएगी पर दोस्ओं बिभाव में जो भी शमशा है वो शुमाप्ट हो जाएगी जिह दोसों शाधी-शाथ दोस्ओं आपको प्रता दें तो आप एक अच्छे इस्तरी हैं तो आपको शोला शोमवार का वुरत रखना चाहिए दोसों इससे जल्दी ही आपकी विवाश शंपन हो जाएगा और अच्छा शवर आपको मिलेगा तो दोसों यश में आपको उपने जुनकाल में शत्रियोश शादना रहना है और इने शारी उपा अपने जुनकाल में आप खुश रहें, मंगल में रहें, धन्युक्त